Hello friend, आज हम बनाएँगे बेसन का लड्डू। बेसन का लड्डू खाना सबको पसंद आता है, लेकिन ये लड्डू अच्छी तरह से बन नहीं पाता है। आज मैं आप लोगों के सामने ऐसी ट्रिक ऑन ट्रिक बताऊँगी कि आपका लड्डू जब भी आप बेसन का लड्डू बनाएँ तो लड्डू अच्छी तरह से बन जाए। चलिए शुरू करती हूँ इस रेसिपी को बनाना। यहाँ पर मैंने गैस पे एक कढ़ाई बैठा दी हूँ और गैस का फ्लेम मैंने लो रखी हूँ। कढ़ाई को अच्छी तरह से पहले गर्म होने दूँगी। कढ़ाई जैसे गर्म हो जाए, अब मैं चार चम्मच घी डालूँगी। घी को भी अच्छी तरह से गर्म होने दूँगी। घी जैसे गर्म हो जाए, अब मैं इसमें डालूँगी एक कप बेसन। ये नॉर्मल जो मार्केट में बेसन मिलता है वही है। इसे अच्छी तरह से मिला दूँगी। गैस का फ्लेम आप धीमा ही रखिएगा, हाई मत कीजिएगा, नहीं तो फिर बेसन जल जाएगा। और मिक्स करते रहिएगा। और इसे टोटल हम, हमें 20 मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स करते रहना है, ताकि बेसन अच्छी तरह से पक जाए। जैसे ही बेसन पक जाए, अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच घी और। घी ज़्यादा मत डालिएगा, एक चम्मच करके ही डालिएगा, क्योंकि ज़्यादा घी डालने से फिर लड्डू अच्छी तरह से बनेगा नहीं और फिर घी रिलीज़ होने शुरू कर देगा बेसन से। अब मैं डालूँगी और एक चम्मच घी और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। देखिए बेसन का कलर भी चेंज हो चुका है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। जब बेसन हल्का सा गर्म रहे तभी हम पिसा हुआ चीनी का यूज़ करेंगे, आधा कप। टोटल हमने छः चम्मच घी, एक कप बेसन और आधा कप चीनी का यूज़ की हूँ। इसे अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। ज़्यादा गर्म रहे, अगर बेसन रहे तो चीनी मत डालिएगा, हल्का सा गर्म रहे तभी चीनी डालिएगा। अब लड्डू बना लेते हैं। इस तरह से अगर आप लड्डू बनाएँ तो आपका लड्डू परफेक्ट तरीक़ों से बनेगा। आप भी घर पे ये लड्डू का रेसिपी ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.